नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा के EXCLUSIVE बातचीत के साथ सीधे चंडीगढ़ का रुख करेंगे। हमारे संवाददाता रवि चंदेल मौजूद हैं।
जवाब लहजा बहुत अच्छा लगता है सर आपका। कभी कभी सर थोड़ा सा।
बहुत बहुत शुक्रिया अर्चना। और हमारे साथ जो है वो इस समय मौजूद हैं सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा। इनसे बातचीत करेंगे और प्रादेशिक मुद्दों को लेकर क्या कुछ फीडबैक जो है वो मिल रही है, इन तमाम मुद्दों को लेकर जो है वो बातचीत की जाएगी। सर, लगातार जो है वो प्रदेश का दौरा किया जा रहा है, हर मंच से सरकार को जो है वो घेरने की कोशिश आपके द्वारा की जा रही है, क्या कुछ फीडबैक जो है वो मिल रही है?
घेरने की कोशिश नहीं करते हम हम जनहित के मुद्दे उठाते हैं, जो परेशानी है लोगों के सामने वो उठा रहे हैं। आज जो है गेहूं की आवक हुई हुई है और मंडियां भरी पड़ी हैं, तो किसान और आड़ती दोनों वर्ग परेशान हैं, क्योंकि खरीद तो हो गई, आवक हो गई अड़तीस लाख मीट्रिक टन, खरीद हो गई छत्तीस लाख मीट्रिक टन और लिफ्टिंग हुए कुल दस लाख मीट्रिक टन की। बाकी क्या होगा? ऊपर देखो बारिश, बादल मंडरा रहे हैं, कभी बारिश हो सकती है, किसान भी परेशान, आड़ती भी परेशान। तो ये सरकार की को जो है ना ना वो कामयाबी की बात कह रहे हैं कि ये टाइम पर होना चाहिए लिफ्टिंग का टेंडर। अब तक बहुत जगह लिफ्टिंग टेंडर नहीं करे। जो नुकसान हुआ है किसान का बेमौसमी बारिश से, उसको कंपनसेशन देने के लिए कोई अभी तक गिरदावरी नहीं करी, पूरी गिरदावरी नहीं हुई। तो इस प्रकार से ये सरकार जो है जनहित का कोई काम करने की सक्षम नहीं है।
सर, सरकार द्वारा जो है वो लगातार जो है वो किसानों का यदि जिक्र करें तो केंद्र की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी हुई थी उससे छः प्रतिशत से बढ़ाकर अट्ठारह फीसदी तक जो है वो राहत देने का काम किया गया। साथ ही साथ गिरदावरी का यदि जिक्र करें तो सरकार का साफ तौर पर कहना है कि गिरदावरी का अधिकांश काम जो है वो पूरा हो चुका है और इस महीने जो है वो गिरदावरी कंप्लीट हो जाएगी और मुआवजा अगले महीने जो है वो समूचे किसानों को जो है वो दिया जाना शुरू हो जाएगा।
गिरदावरी गिरदावरी कब होगी? फसल कटने के बाद कभी गिरदावरी हुई है? फसल की कटाई हो चुकी, कैसे नुकसान आकेंगे? साफ नीयत लगती है, इनको मुआवजा देने की कोई नीयत नहीं है सरकार की। जैसे पिछली बार हुआ अब तक अब तक के मुआवजा नहीं मिले। और केंद्र सरकार ने जो पैरामीटर के हैं कटौती कर रही है, लस्टर लॉस में इतनी कटौती होगी, टूटे हुए दाना में इतनी कटौती होगी, इस किस्म से वो सारी कटौती तो Haryana सरकार को पूर्ति करनी चाहिए उसकी, उसमें कोई दो राय नहीं है। बेमायने एमएसपी भी नहीं किसान को मिलती, बल्कि पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल बोनस देना चाहिए सरकार को, जो नुकसान हुआ है किसान का।
सर, जो केंद्र सरकार की तरफ से जो वैल्यू कट लगाए गए थे उसको लेकर जो है वो Haryana सरकार ने सर्कुलर जो है वो जारी कर दिया है। वो सारा का सारा वैल्यू कट का जो मनी है वो Haryana सरकार जो है वहन करने जा रही है।
देखिए, वो ये कहा जब तक हमने केंद्र सरकार को लिखा है उसका न्याय जब तक हम करेंगे, बाद में क्या कल को ना आएंगे नहीं करेंगे क्या? ये तो शुरू से होना चाहिए था इनका।
में जो जो भी वैल्यू कट है सबके जो है इसको करना चाहिए। सात पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल कम से कम बोनस देना चाहिए। किसान का बड़ा भारी नुकसान हुआ आपके।
बिजली के दरों का आपने सर जिक्र किया था, बिजली की दरें जो हैं वो बढ़ाई गई हैं, इसको लेकर लगातार जो है वो बयानबाजी जारी है। आप ही की पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष कहते हैं कि अदानी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए इस तरीके का जो कर जो है वो लगाया जा रहा है आमजन पर, ताकि अदानी से जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जा सके।
देखिए, बिजली का दर बढ़ाने का कोई मतलब ही नहीं है। हमारी भी दस साल सरकार रही, एक बार भी बिजली के दर नहीं बढ़े, बल्कि घटाए हमने। किसान को दस पैसे यूनिट देने का काम किया, किसान के लिए सोलह सौ करोड़ के बिजली के बिल माफ़ करने का काम किया। ये जो है ना बिजली के दर बढ़ा रहे हैं, जो कि आम आदमी जो 600 अगर यूनिट जो इस्तेमाल करता महीने में, तो 300 रुपये का और अतिरिक्त भाग भार उसके ऊपर डाल रहे हैं। तो जन विरोधी सरकार है, जन विरोधी फैसले लेगी है।
पोर्टल्स का लगातार आप जिक्र करते हैं, आप कहते हैं सरकार पर तंज कसते हुए कि पोर्टल्स की सरकार है, और मुख्यमंत्री दूसरी ओर कहते हैं कि पोर्टल्स नहीं होंगे तो सरकार चलाने के लिए, लोगों की समस्याएं सुनने के लिए किस तरीके से फ़ायदेमंद रहेगा, इतनी मैन पावर जनरेट करना भी मुमकिन नहीं है।
पहले सरकारें नहीं चलती थी क्या? खरीदनी होती थी क्या किसानों की? टाइम पर खरीद होती थी, टाइम पर उठता था, एमएसपी मिलती थी। पोर्टल कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन पोर्टल वो चलाना चाहिए जो जनहित में हो, जन जो जन जो परमानेंट परेशानी पत्र हो, ऐसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
राजकोषीय घाटे का सर अंतिम सवाल, राजकोषीय घाटे को लेकर आप लगातार जो है वो सरकार पर तंज कसते हैं, किस तरीके से देखते हैं? मुख्यमंत्री कहते हैं कि यदि हम कर्ज नहीं लेंगे तो विकास के कार्य को किस तरीके से गति दे पाएंगे?
कार्य तो दिखाएं विकास का। एक यूनिट बिजली पैदा की है, एक कोई बड़ी यूनिवर्सिटी बनाई है, कोई एक, एक इंच मेट्रो बढ़ाई है, कोई एक इंच रेलवे लाइन बिछाई है, क्या किया है विकास का बताएं तो सही। विकास करें तो कर्जा लेना चाहिए, कोई बात नहीं है, नहीं कर्जा लेके गया कहाँ इतना कर्जा, आमदनी से ज़्यादा कर्जा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जिन्होंने सरकार द्वारा जो जनहित की योजनाएं चलाई जा रही है उनको लेकर किस तरीके की कमियां और किस तरीके की परेशानी से जो है वो आमजन को जूझना पड़ रहा है उस पर लेकर अपनी बात जो है वो मुखरता से रखी। जी अर्चना।
ठीक है रवि, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। Surya Samachar पर EXCLUSIVE बातचीत करते नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा नजर आए, जिसमें गेहूं उठान, उसी के साथ फसलों का जो नुकसान हुआ है उसका मुआवजा किसानों को मिले, उसको लेकर तमाम बातचीत करते सरकार।